किसी भी exam को crack करने के लिए जो सबसे important होता है वो है आपकी consistency, 10 से 12 घंटे का hard work, जब तक आप exam दे नहीं लेते, time management, आपका isolation और best and exam oriented study materials, इसके अलावा self motivation की भी जरूरत होती है, इस strategy की जो सबसे important बात है, मैंने हर छोटे छोटे बातों का ध्यान रखा है, ताकि आपको best strategy मिल सके, Hello everybody, मेरा नाम है निशानत मारूपता, और मेरी regarding ये कुछ credentials हैं, इस strategy के flaws जो हैं, कुछ इस तरह से हैं, कि मैंने इस strategy में जो सबसे पहला assumption कर रहा है, वो है कि इस video को या इस strategy को follow करने वाले जो student होंगे, वो average होंगे, जबकि हमें पता है कि इसका form जो है, ज्यादतर उन लोगों ने उस तरह के aspirant ने भरा है, जो UPSC, CSE, State PCS, SSC, Railways, Commerce Background वाले बच्चे होंगे हैं, तो अविस है कि सबके पास एक अपना edge है, जो इस exam को qualify करने के लिए एक plus point रखते हैं, दूसरा जो इसका flaws है, इस strategy is ideal for those who have yet not started, अभी तक जिन्होंने start नहीं करा है, जो बिलकुल zero level पे हैं, वो इस strategy के तरू जो है, वो rank holder बन सकते हैं, third, it is based on consistency, so अगर आप ये समझोगे कि कुछ दिन मैंने पढ़ा, फिर कुछ दिन का break लिया, तो ये strategy आप नहीं कर पाओगे, this strategy is not for you then, जो fourth number का जो flaws है, इसमें जो resources जो मैंने लिये हैं, वो best लिये हैं, जो overall जो मुझे लगता है, जो exam oriented है, वो बहुत सारे ऐसे student होगें, जिनोंने paid courses लिया होगा, तो वो paid courses से preparation कर रहे होंगे, तो उनके लिए ये strategy completely जो है ideal नहीं है, उन्हें इसमें कुछ अपने recording modification करना पढ़ेगा, और जो fifth number का assumption है कि आपको till April 2021 तक 10 से 12 घंटे तक जो है आपको पढ़ाई करनी है, अगर मैं इस strategy की strength ही बात करूँ, सो सबसे पहला है कि ये strategy उन बच्चों के लिए जो UPSC, CSE, Civil Service exam, State PCS का exam, SSC, Railway and Banking का exam दे रहे हैं, उनकी पास एक edge है कि वो इस strategy को 3 से 4 महिने में खतम कर सकते हैं, दूसरा जो strength है वो है ये बिलकुल feasible है, practically possible है इस strategy को follow करना और इसमें कुछ भी ऐसे ऐसा point नहीं है, जो आपको fake लगे, थर्ड जो important point है वो है कि हो सकता है कि कभी किसी वक्त ऐसा हो कि आपकी तवित खराब हो जाए, क्योंकि एक लंबा goal है, six month के आसपास का time period है आपके पास, तो उस situation में है क्या कि हो सकता है कि आपकी तवित खराब हो जाए, कभी कोई साधी अटेंट करनी हो या फिर कभी कुछ ऐसा हो, तो इसमें एक make-up time period है, जो तक्रीबन 10 से 12 days का है, 10 से 15 days का है, तो आप इस time period पे जो है, आप अपना जो भी आपका remaining part होगा, जो चूट जा रहा है, उसे आप make-up कर सकते हैं, और जो fourth number का जो सबसे important point है, और जो इस strategy की strength है, even जो सबसे strong point है इस strategy की, वो ये है कि आप zero level से आप एक rank holder बन सकते हो, अगर आपने honestly के साथ इस strategy को follow करा, इसके अलावा इस video को आप complete देखो, हो सकता है कि आपको ये strategy समझ में ना आए, तो किसी तरह का, अगर कोई भी point में अगर आपको problem हो, तो आप comment box पे comment कर सकते हैं, इसके अलावा आप इस strategy को देखकर के आपको बताना कि ये possible है आपके लिए या नहीं, मैंने already बता रखा है कि UPSC enforcement officer का exam जो है 9th of May 2021 को होने वाला है, और उसके regarding ये सारे topics पूछे जाएंगे, अब इसके अंदर जो detailed syllabus है, वो अगर आपको जानना है, तो आप इस i icon पर यहाँ पर click करो, और आप detailed syllabus आप देख सकते हो, उसकी वीडियो मैंने upload करी हुई है, आप detailed syllabus देख सकते है, अब जो assumption है, इस strategy को follow करने के लिए, वो मैंने लिया है, you do not know anything, मतलब जो इस strategy को follow कर रहे है, उन्हें किसी भी तरह का, उन्होंने अभी तक start नहीं कर रहा है, और वो बिल्कुल basic level से preparation करेंगे, दूसरा assumption मैंने लिया है, कि आप एक average student हो, तीसरा जो है, आप isolate तो हो सकते हो, लेकिन completely जो है, six month के लिए आपको कहा जाए, कि आप एक room में बंद हो जाओ, और सिर्प्राई करते रहों, so this is not possible, मेरा यह assumption है, कि आप अपने आपको isolate नहीं कर सकते हो, पूरी तरह से, और तक्रीबन जो है, इसमें आप at least 40 to 50% अपने पूरे दिन का time आप खुद के लिए आप दे सकते हो, तो तक्रीबन अगर 40 to 50% कि अगर मैं बात करूं, तो 10 से 12 घंटे ही निकलते हैं, 10 से 12 घंटे आप पर डे, एक दो घंटे प्लस माइनस है, तो उपर नीचे हो सकता है, depend on your efficiency, next जो important assumption है, वो है कि हर slot के लिए जो है, आपको दो घंटे मिलेंगे, आपको दो घंटे में आपको अपना जो एक पर डे का जो target है, आपको वो achieve करना है, और enough है, अभी slot में क्या है, वो हम लोग आगे discuss करेंगे, और next जो important point है, वो है कि आपने अभी तक कोई भी purchase resources नहीं करा, कोई भी paid resources नहीं करीदा है, तो जो resources जो मैं बताऊंगा अभी आपको, वो बिलकुल मेरे द्वारा examing करेंगे हैं, सारे resources authentic हैं, exam oriented हैं, और 100% आप उन पे rely कर सकते हो अपने paper के लिए, इसके अलावा जो last point है, so you are in those serious candidate will watch this strategy till end, मतलब आप इस तरह के serious हो, या आपने सर्फ यहां तक देख करके नहीं छोड़ा है, आपने इस वीडियो को complete देखा है, उसका reason यह है, कि इस वीडियो के अंत में मैंने कुछ important issues लिये हैं, जो आप face करोगे, जब आप preparation कर रहे होगे तो, तो उसे encounter कैसे करेंगे, वो हम लोग last में discuss करेंगे, इसका आप screenshot ले लो, अगर आप कभी भी demotivate हो, तो उस समय जो है, आपको पता चलना चाहिए, कि अगर आप इस exam का preparation कर रहे हैं, तो यह आपको किस तरह के perk देगा, और अगर आप कभी भी demotivation के कारण आपने पढ़ाई बंद कर दी, या फिर आप कभी diversion के कारण आपका ध्यान धरुदर चला गया, तो आपको हमेशा यह ध्यान रहे, कि आपको क्या-क्या challenges face करनी हैं इस exam को qualify करने के लिए, तो अगर मैं perks की बात करूँ, तो यह आपको 80,000 plus की salary देता है, A grade post है इसकी, आप जैसे ही इस exam को crack करते हो, आपके उपर जो है, आप पर एक designation आए चाहेगा, कि आप एक UPSC cracker हो, जो fourth number का important point है, वो है कि आपको इस exam के दुरू जैसे ही आप selection ले लेते हो, तो आपको तुरंथ instant जो है, आपको 4 लाग प्रत के soft loan की facilities मिलती है, इसका interest rate जो है, बहुत कम होता है, जो fifth number का point है, यह एक बहुत ही prestigious job है, और इसके अलावा आपको other facilities जैसे medical हुआ, insurance हुआ, mobile recharge facilities भी मिलती है, अगर आप vehicle अपना यूज़ करते हो, तो आपको fuel facilities मिलती है, fuel का मतलब आपको के लिए आपको पैसे मिलते हैं, इसके अलावा अगर आप transport, public transport यूज़ करते हो, तो इसके लिए आपको कुछ extra पैसे उधर से भी मिलते हैं आपको, आपको अपने बच्चों की tuition fees का एक percent मिलता है, कि आप something percent आपको government देती है, अपने बच्चों की पढ़ाई के लिए, और इसके अलावा और भी बहुत तरह की facilities हैं, जो next important, जो perk है इसका वो है कि आपका जो first promotion जो है, वो तकरीबन तकरीबन आपके joining later के पास साल के अंदर हो जाएगा, और जो first promotion का जो post है, वो है आपका assistant PF commissioner का post, तो ये अपने आप में एक बहुत ही prestigious point है, कि आप commissioner label का designation लेते हो, तो अब इसमें मैंने two plus three इसलिए लिखा है, क्योंकि two years का, जैसे just आप की जब joining होती है, तो two years का एक probation period होता है, जिसमें आपको तीन या चार exam, official exam qualify करने होते हैं, अपने post को permanent बराने के लिए, accounts officer और enforcement officer की जो post है, वो starting के दो साल तक आपका private होता है, एक तरह से वो temporary होता है, और आपको दो तीन exam qualify करना होता है, उसे permanent बराने के लिए, then after जो है, आपका तीन साल का एक period होगा, जिसमें आप पर्मोशन के लिए work करते हो, और उसके बाद जो है, आपका तीन साल के बाद जो है, वो UPSC, Civil Service Exam, State PCS, SSC और Railways वाले आपको मिलेंगे, इसके अलावा banking के भी एस्परेंट है, जिन्होंने यह form भर रखा है, एक लाख serious candidates in which many have already started, मतलब इन में से बहुत सारे ऐसे होंगे, एक लाख बच्चों में से जिन्होंने पहले start कर रखा है, और जिनका syllabus average में complete हो रखा है, या पूरी तरह से उन्होंने complete कर दिया, अब इसमें 1000 बच्चे ऐसे हैं, जिनके लिए do or die वाली situation है यह, कि उन्हें यह job लेना ही लेना है, वो इतने passionate हैं इस exam को लेकर के, कि उन्होंने even सब कुछ complete करके mock दे रहे होंगे, तो आपको इन सब को beat करना है, तो यह अपने आप में बहुत बड़ा challenge है, अब अगर मैं बात करूँ कि अपनी strategy का जो मेरा यह blueprint है, आप समझ लो एक तरह से, जिसे मैंने total six phases में divide कर रहा है, अब जैसे ही आपको अपना complete syllabus पता चल जाता है, तो आप उन 10 लाख बच्चों से चट कर, जिन्होंने form बढ़ा है, आप उन 1 लाख बच्चों की category में आ जाते हो, जो serious candidate है, जो इस exam को qualify करना चाते हैं, अगर आपने अभी तक detailed syllabus नहीं देखा है, तो इस eye icon पर click करके, आप detailed syllabus की video देख सकते हैं, phase 1 जो मैंने जो लिया है, ये November, December का time period है, ये 2 महिना, तकरीबन 60 days का time period है, और इस phase 1 में, आप अपना base build up करोगे, concept clearance आपका होना चाहिए, notes preparation आपका होना चाहिए, अगर आप notes बनाते हैं, तो ये बहुत अच्छी बात है, क्योंकि paper से ठीक पहले सर्फ यही है, जो आपको quick revision देता है, तो first phase में हम लोग अपना concept clear करेंगे, second phase की अगर मैं बात करूँ, तो January and February का time period है, इसमें हम लोग, जो भी हमने notes बनाया है, जो भी हमारे facts and figure हैं, जो हमें लगता है कि ये हमें learn करने हैं, तो हम उन्हें learn करेंगे at any cost, देखो, ये जो phase one है, इसमें हम लोग, ये इसमें edge है, उनके लिए जन्होंने preparation start कर लिया है, इसमें आप लोग edge ले सकते हो, अगर आपने seriously जो है, अपने आपको build up कर लिया, उस शीश के लिए, आपने January, February का जो मन्त है, उसमें आपने सारी चीजें, सारे facts and figures आपने याद कर ली, क्योंकि 90% बच्चे जो है, यहां पर आकप के मार खा जाते हैं, क्योंकि उन्हें याद करना पड़ता है, चीजें learn करनी पड़ती हैं, और ये important भी है, क्योंकि chronology जो है, एक बहुत important feature है, UPSC के papers का, वो हमेशा chronology पूछता है, तो आपका chronology का question कभी भी गलत नहीं होगा, अगर आपने चीजें को मदब कर लिया है, तो, phase 3 जो है, वो एक दिन का time period है, जिसमें आपको सिर्फ, UPSC 2017 paper का post-mortem करना है, post-mortem का sense यहाँ पर यह है, आपको detailed analysis करनी है, कि किस तरह के questions आई हुए है, कहां से आई हुए है, और उसे और कौन-कौन से questions बन सकते हैं, इवेन आपको वो सारे questions के answer आपको learn होने चाहिए, phase 4 जो है, वो आपका March का time period है, जिसमें आप सिर्फ revision करोगे, make-up करोगे, अगर आपका कुछ रहे गया हो, कोई chapter और reference book पढ़ोगे, अब सभी पूरे complete slivers के लिए आपको reference पढ़ने की जरूरत नहीं है, बट कुछ topics ऐसे हैं, जो reference के बगार आपका नहीं होने वाला, जैसे अगर मैं accounting principle की बात करूँ, तो ये BCOM तक के slivers से question आता है, BCOM तक का slivers जो है, वहाँ से आप मतलब इसके अंदर question आया हुआ है, तो obvious है कि आपको कुछ extra materials पढ़ने ही होगे, वो मैं बता दूँगा आपको क्या पढ़ना है, लेकिन आपको मार्च में कुछ references पढ़ने हैं, then again आपका एक दिन का दूसरा एक और phase आता है, this is phase 5, जिसमें आप EPFO की बागी सारी papers, चाहे वो commissioner वाली post के लिए हो, चाहे other post के लिए हो, वो सारी करने हैं, और इसका link जो है, इन सभी papers का, या फिर जो भी references हैं, जो मैंने use करने हैं, study materials की जो videos होंगी, वो सारे link मैंने दिये हुए हैं, phase जो 6 है, वो आपका 15 से 25 दिन का होगा, जिसमें आप revision करोगे, अब ये आपकी efficiency पर depend करता है, कि आप कितना ज़ादा revise कर सकते हैं वो अपने topics को, आप एक बार revise कर सकते हो, आप तीन बार revise कर सकते हो, it's on you, अब देखो ये एक scale है, अब जैसे जैसे आप जो जो phase क्रॉस करते जाओगे, वैसे वैसे आपकी ranking बढ़ती जाएगी, जैसे अगर जैसे आपने syllabus जाना, तो आप 1,00,000 students के अंदर आगे, जैसे ही आपने अपना base clear करा, तो आप 30,000 से 50,000 students के अंदर आगे, जैसे ही आपने phase 2 complete करा, तो ये सबसे typical phase यही है, और यही आपको edge देता है, जो आपको 1,000 से 5,000 rank के अंदर आपकी position ले आता है, next आप जैसे ही 2017 का paper अच्छी तरह से analysis करते हो, तो आप 500 से 1,000 rank के बीच आ जाते हो, जैसे ही आपने revision, make up और reference के उपर work करा, तो आप selection के list में आ जाते हो, यानि यहां तक आपको anyhow पहुँचना ही है, cross करना ही है, आपने जैसे ही इस border को cross करा, तो आप 500 से 400 rank के बीच आ जाते हो, और आपको हमेशा कोशिश करनी है, कि आप 100 rank के अंदर ला सको, अगर आप save zone में रहना चाहते हो, तो next जो phase है, वो EPFO के सारे papers का है, इसके अलावा आपको studious के भी paper करने पड़ेंगे, maths, English के लिए, इसके अलावा आपको reasoning भी आपकी इससे cover हो जाईगी, जादा इंप्रूब होगी, और rank 1 से rank 100 तक ये तो luck पर ही depend करता है, क्योंकि सारे toppers होता है, इस जो ये जो gap है, 1 to 100 का, इसके बीच के चितने भी candidate होंगे, वो सारे toppers ही है, किसी का कुछ होता है, किसी का कुछ होता है, luck जिसके कारण जो है, ये एक दू नमबर आगे पीचे हो जाता है, phase 1 की अगर मैं बात करूँ, तो अब, ये जो phase है, वो बिल्कुल concept clearance, base building और understanding का phase है, इसमें जो मैंने resources लिये हैं, वो बिल्कुल genuine and authentic है, और 100% आप इस पर rely कर सबते हो, इसमें से किसी भी, चाहे जो भी हो, चाहे वो channels का नाम हो, या फिर कोई book का नाम हो, या फिर कोई references का नाम हो, तो इन्होंने मुझे कोई पैसा नहीं दिया है, ये सारे resources मैंने चेक कर रहा है, और मुझे बिल्कुल लगा, कि ये exam oriented है, इनकी chattering या promotion बहुत कम है, आप उसे ignore कर सकते हो, अगर आपको free में materials चाहिए तो, और ये paid materials से, के comparison में, अगर देखा जाए, तो मुझे लगता है, कि बिल्कुल similar है, even कुछ ऐसे हैं, जो बिल्कुल best है, like this one, and this one, मतलब paid materials में भी, ये सारे topics इस तर से cover नहीं कराए गए है, तो देखते हैं, इसमें क्या क्या करना है, तो सबसे पहले अगर industrial relation and labor laws की बात करें, तो अभी paidia, youtube channel है, आपको यहाँ पर जाकर के, ये topic cover करना है, link आपको description में मिल जाएगा, इसका, इसकी total 13 videos classes है, और हर videos classes का जो average duration है, वो 10 घंटे का है, तो अगर देखा जाए तो आप 13 से 15 दिन का आपका total समय लगेगा, इस पूरे topic को cover करने में, अगर मैं social security in India की बात करूँ, तो success free youtube channel है, जिसके through जो है, आप अपना ये slivers complete कर सकते हो, इसकी total 6 videos है, और हर video का जो duration है, वो एक घंटे के आसपास का है, और 3 से 4 दिन का आपको समय लगेगा, link again given in the description, general accounting principle, best resources जो मुझे youtube पे मिला है, वो अभी PDI youtube channel का ही मिला है, इसकी total 30 video classes है, हर video जो है average duration उसका 50 minutes का है, और मुझे लगता है, अगर आप हर slot को, मतलब ये slot नहीं है, हर किसी को जो है आप 2 hours अगर दे रहे हो per day, 2 hours per day दे रहे हो, ठीक है, तो आप जो है इसे 15 दिन में आप इसे cover कर सकते हो, जो भी यहाँ पर time period, जो यहाँ पर approximately time to finish है, वो आपका 2 hours per day है, अगर इन सब पर 2 hours per day दे रहे हो, अभी हम लोग देख लेंगे, अभी मैंने schedule आगे बताया है, कि आपको कैसे cover करना है, अभी सिर्फ मैं आपको resources बता रहा हूँ, कि आपको कहां से करना है, और आपको कितना समय लगीगा cover करने में, अगर मैं economics की बात करूँ, तो let's crack UPSC, CSE, by Kapil Sikka, बहुत अच्छी इनकी analysis है, economics की इन्होंने रमे सिंग cover करा है, मुरुनाल सर की वीडियोज भी आप देख सकते हो, लेकिन ये जो YouTube पे available है, वो 2015 और 2017 का है, आप देख लेना, दोनों ही cases में ये redundant है, क्योंकि slaves जो है आपका current affairs oriented होगा, जो भी paper में पूछा जाएगा, वो current issues से related पूछा जाएगा, तो मुरुनाल सर की वीडियोज अच्छी हैं, बट वो latest नहीं है, तो आप इसे नहीं देखो तो better होगा, तो कपिल Sikka सर की जो वीडियोज है, आनेक आडमी पे आप वो ज़रूर देखना, लिंक अगें, given in the description, इसकी total 37 वीडियोज है, जिसके, और हर वीडियोज जो है, तक्रीबन टेर गंटे की है, तो आपको तक्रीबन 37 डीज लगेगा, इसे cover करने में, current events and development issues की बात करूँ, तो आपको Vision IS का monthly magazine, इसे लेना है, इसका PDF जो है, हर मन्त का available होगा, मेरे telegram channel पर, तो आप वहाँ से download कर सकते हैं, मेरे facebook page पर भी अविलेबल होगा, तो आप वहाँ से भी इसे देख सकते हैं, ये total 16 मन्त का आपको पढ़ना है, ये 16 मन्त आपको जैन 2020 से लेकर के, 2020 से लेकर के, ये आपको April 2021 तक का है, तो टोटल 16 मन्त है, और इसे आप अराम से smoothly cover करो, मुझे लगता है हर एक मन्त का magazine cover करने में, आपको तीन से छे घंटे का समय लगेगा, तो टोटल आपको 32-50 days का time period है इसका, अगर मैं industrial freedom struggle की बात करो, Indian freedom struggle की बात करो, तो इसमें जो best book है, वो brief history of modern India, राजी अहीर सर की spectrum जैसी book है, जो तकरीबन जिसमें सभी के point है, ये विपिन चंद्रा का बिल्कुल एक तरह से समझो कि आप जिरॉक्स copy है, लेकिन main points given है उसके, विपिन चंद्रा जैसे मोटी नहीं है, प्लस साथ में जो है, इसके अंदर कुछ extra points भी डाले गाए हैं, जैसे अगर मैं बोलो तो, the era of darkness, जो सशी थरूर सर की book है, उनके भी points में डाले गाए हैं, तो आपको ये बहुत interesting लगेगा पढ़ने में भी, आप विपिन चंद्रा भी इसके जगह पे आप follow कर सकते हो, same है, बस थोड़ा सा लेंदी है ये, ठीक है, थोड़ा डीप में आपको पढ़ना पढ़ेगा, और अगर आप first वाले book को prefer करते हैं, क्योंकि मैंने इसके recording बनाया है, तो इसमें आपको chapter 3 to 32 पढ़ना है आपको, और हर chapter को cover करने में 2 से 4 घंटे का समय लगेगा, depending on your efficiency, और तक्रीबन 30 से 60 दिन का आपको समय लगता है, अगर आप हर chapter पे 2 घंटे का घर समय दे दे हो, तो अगर मैं Indian quality की बात करूँ, तो Indian quality के लिए जो one and only book है, चोटे हैं जिसे आप merge कर सकते हो और overall देखा जाए तो यह तक्रीबन 60 chapters के आसपास बनता है और दो घंटे डिपेंड आपकी efficiency पे डिपेंड है यह दो से आप 3 घंटे चार घंटे पाच घंटे आपके डिपेंड है, जिसमें आप M.Lakshmikanth cover करोगे यह एक approach data है जो average student के लिए है अगर आप efficient हो और आपने थोड़ा मुड़ा भी आपको Indian quality के बारे में पता है तो आप इसे बहुत जल्दी cover कर सकते हो, दो महीने के अंदर यानि 60 days के अंदर तो 100% यह cover हो जाएगा, अगर मैं science and tech की बात करूं तो one and only reliable source जो YouTube पे available है वो डॉक्टर सचिन कदम सर की Unacademy की video lectures है, यह CSE prelims पे बेज़र है और इसके total 61 video classes है, हर video classes जो है वो one hour की है और आपको पंदरा दिन में यह cover हो जाएगा, अगर मैं English की बात करूं तो वो MBA publication book है जो जिसे Bible कहते हैं English की और जो है इसके nine topics है प्लस आप में previous year paper है, previous year paper को अगर मैं छोड़ दूँ तो बाकि यह nine topic करने में आपको one month का समय लगेगा और अगर आप hardly one hour per day अगर दे रहे हो तो, क्वांट की अगर मैं बात करूं तो राकेश यादव 7300 इसके अलावा आप अगर यह अगर आपको जादा मूटी लगे तो आप राकेश यादव की class notes फॉलो कर सकते हैं यह तक्रीबन 24 chapters है और साथ में जो है आपके दो chapters आपको extra करने पड़ेंगे जो इसमें cover नहीं है क्य समझता है आपको तो आप जब NDA और CDS का paper cover करोगे तो भी आपका हो जाएगा आप कुछ extra concept अगर आपको समझना है तो आप कोई भी वीडियोज देख लेना आपका cover हो जाएगा क्वांट का यह topic हर topic को करने के लिए हर chapter को करने के लिए आपको दो से तीन घंटे का समय लगेगा और टूटल जो है 30 डेज का समय रहने वादा कंप्यूटर के लिए one and only book Lucent की book होती है बहुत पतली सी बुक है और पचास रुपर में साइद मिल जाएगी ठीक है तो आप ले लेना इसे शे से साथ दिन में यह कबर हो जाएगा रिजनिंग के अगर मैं बात करूं तो आप का अगर आप एससी या बैंकिंग के स्टुडेंट हो तो आप इसे देखोगी नहीं क्योंकि यह बहुत सिंपल होता है बहुत इजी कोशन्स आते हैं इसमें लेकिन अगर आप एक बनाया होगा है डिटेल्ड स्लेवर्स का तो उसमें आपको वह सारे चैप्टर्स गिवन हैं जो आने वाले हैं इन्फोर्समेंट ऑफिसर के एक्जाम में तो तकरीबन आपको एक से पांस दिन का समय लगेगा इसे कवर करने में अब यह टाइम स्लॉट है आपको किस स्लॉ स्लॉट में इतने सारे टॉपिक्स हैं जो आपको कवर करने हैं दो महिने में नमवंबर और डिसमबर में ठीक है हर स्लॉट के लिए 2-5 घंटे का समय है कुछ के लिए 1 घंटे का भी समय है तो ओबरॉल देखा जाए तो आपका 11-12 घंटे का टाइम पिरिड बनता है जो आप पहले रखो और या तो आप इसे पहले रख सकते हैं या फिर इंटिन पॉलिटी जो बहुत बड़ा एक महमत टास्क करना आप इसे भी पहले रख सकते हूं जो आपको तीन घंटे पर डे आपको देने है इसमें तो अब देखो इस तरह से अगर आप कर रहे हो उसके ब करना है और यह अपरेल तक जाएगा तो आप उससे पहले जो है अपना पहले का जो भी इस साल का जो है आप कुंप्लीट कर लोगे जन्वरी फरवरी तर तो आप उसके बाद भी रिवाइस कर सकते हो इसमें रिवीजन का सीन जो है मैंने बहुत बाद में रखा है तो आप इसे एक घंटे पर डे दे करके भी आप कवर कर सकते हो इंडियन फ्रेडम स्ट्रगल टू आर्स पर डे आपको पढ़ना ही पढ़ना है और जो है आपका इंग्लिस का जो है इंग्लिस आप यह वन आर पर डे दो गई जिसमें आपको बेसिकली जो है वो काब पॉर्शन है अलग लगत तरह का चाहिए वो इडियम सो चाहिए वो ओडबलुए सो चाहिए वो आपके स्पेशल वर्ट सुन या फिर सारे चीजें देख नहीं है इसमें कि अगर मैं बात करूं तो आप टू आर्स पर डे दोगे तो आपके तीस दिन के अंदर-अंदर खतम हो जाएगा में भी थोड़ा ज्यादा हो सकता है तो अगर आप अगर मैं नोट्स बनाने की बात करूं तो आपको पुशिस करना है कि आप ज्यादतर जो टॉपिक है उसका नोट्स के फरम में आप रखो क्योंकि पेपर के टाइम में वह रिवीजन के लिए वह बेस्ट होता है लेकिन आपको ऐस्ट्री का टॉपिक है इसकी आपकी नोट्स नहीं बनानी यह क्यों नहीं बनानी है तो मैं आपको आगे बताता हूं इसके अलावा इंगलिस का नोट्स नहीं में तो जादर बैटर होगा देन क्वान्ड आपको किस तरह से पढ़ना अशल लंगता है कि वह प्रा चाहिए यह जनवरी और फर्वरी का जो है टाइम प्रिएड होगा जिसमें आप फेज टू गवर करोगे और यह गेम चेंजर फेज है मतलब इसी पर आपका सेलेक्शन डिपेंड करता है अगर देखा जाएं तो अब इसमें जो आपको नोट किसकी किसकी रखनी है और जिसको आपको नोट से पढ़ना है मतलब मैं उसकी बात कर रहा हूं तो इंडेस्ट्रियर रिलेशन और लेबर लॉस की अगर मैं बात करूं तो आपको नोट से पढ़ना है आपको नोट से पढ़ना है अगर आपने पूरा कंप्लीट कर लिया है आपने इसे तक्रीबन जो भी टा स्टार्ट करोगे तो दिसंबर तक का मतलब 2020 तक का आपने सारा करेंट अफिर्स अगर आपने कर लिया है इस समय तक दो महिने में तो आपको रिवाइस कर लेना ज्यादा बेस्ट होग आपके लिए इंडियन फ्रेडम स्ट्रगल की आपको नोट से नहीं पढ़नी है यह मैंने मेरे टेलिग्राम चैनल पर एक अल्रेडी नोट चाहिए डिजायर आईस स्पेक्ट्रम है यह यह एक्शल नोट में है और सारे टॉपिक्स सारे पॉइंट्स कवर हैं जो भी आप पढ़ोगे चाह या आप अब ब्रीफ इस्ट्री आप मॉडर्न इंडिया राजी अहीर वाली बुक्स से पढ़ो तो वो सारे पॉइंट्स कवर होंगे तो आपको सिर्फ यह बुक्स पढ़नी है नोट्स बनाने में अपना टाइम बेस नहीं करना है इंडियन पॉलिटी की बात करो तो निकाल लो और कुछ भी अगर पढ़ लेओं लेक्षमी कांथ अगर इक्स्ट्रा पॉइंट्स मिलती है तो आप उसमें लिखना सुरू कर जो साइट में तो ज्यादा बेस्ट होगा जल्दी कवर हो जाएगा साइंस और टेक का आपको नोट से पढ़ना है इंगलिस तो प् करों तो कंप्यूटर में जो है आपको लूसेंट पढ़ना है या फिर लूसेंट से रिवीजन करना है रिशनिंग में आप कुछ ना करो तो ज्यादा बेटर है क्योंकि अल्रडी आपने कर लिया है काफी है फेस्ट्री की बात करों तो फेस्ट्री में आपको EPFO 2017 का पेपर करना है deep analysis करना है और यह जो time period जब आपका आएगा उससे एक दो मैने पहले ही मैं इसकी वीडियो आपको upload कर दूंगा detailed analysis के साथ तो आप वो वीडियो देख सकते हैं तो आपका समय बचेगा आप relax कर सकते हो उस दिन बांकि जो phase 4 जो आपका March में complete होना है उसमें आपको revision का time period है यह सिर्फ आपको revise करना है कोई भी topic है आपको revise करना है general accounting principle वाले जो topic है इसके लिए आपको reference पढ़ना है क्या reference पढ़ना है तो दिसा accounting principle वाले book को यह दो materials जो है telegram channel पर अविलेबल है मेरे आप आप से download कर सकते है economics की अगर मैं बात करूं तो आप अपने already videos देख रखा है अपना notes पढ़ लगा है तो आप कोई भी एक राके श्रिंग वाले book लेलो यह थोड़ी मोटी book होती है तो cover करने में थोड़ा time लगता ह संजीव वर्मा की book best time recording तो आप इससे जो है दो महिने में अराम से इसे even दो बार कर सकते हो अगर मैं current events and development issues की बात करूं तो आपको जो vision IAS का magazine उसे revision करना या फिर आप further जो है आगी का January और February का जो है even March तक का आप cover कर सकते हैं इससे अगर मैं Indian freedom struggle की बात करूं तो desire IAS spectrum जो है modern India का वह आपको क्या करना है रिवाइस करना है इससे Indian politics की बात करूं तो आपको notes से revision करना है science and take notes से revision करना है English का previous paper continue करना है वांट जो है revise करना है computer revise करना है और reasoning में जो है आप SSC या railways का जो mini mock होता है जो suppose करो आप grade up से अगर आप practice कर रहे हो तो grade up में आपको 10 से 12 questions या 15 questions का जो है एक mini mock होता है जो 5 से 10 मिनिट का होता है आप उसके थुरू जो है अपना reasoning जो है वो cover कर सकते हो phase 5 की अगर मैं बात करूं तो इस phase 5 जो है यह आपका एक दिन का है जिसमें आपको EPFO के सारे papers आपको देखने हैं यह सारे papers जो है टेलिग्राम चैनल पे अफेलेबल है आप महां से डाउन्लोड कर सकते हैं और जब तक यह आपका phase 5 आएगा उससे एक दो मैने पहले ही जो है मैं इसकी वीडियो डाल दूंगा अपने चैनल पर तो आप महां से भी deep analysis कर सकते हैं इसका आपको revision करना है as much as possible आप अगर एक बार revise कर सकते हो it's good बट अगर दो तीन बार करते हो revision अपना तो it's better और साथ में जो है mock test भी आपको लगाने है अब जो मैं खेह रहाता है कि इस वीडियो को आपको लास तक देखना है तो क्या है यह इसकी वजह से कि जब भी आप अगर strategy को आप follow करोगे और जब 10 से 12 गंटे कि आप अपना schedule बना रहे हो तो होता क्या है कि consistency issues जो है यह बहुत common issues है कि आपकी consistency maintain नहीं रहती activity issues है activity issues में मतलब passionate हमेशा नहीं रहोगे पर डे passionate नहीं रहोगे इस strategy को देख करके जो है हो सकता है कि आप चार दिन पास दिन एक वीक दस दिन आप motivate रहो लेकिन उसके बाद हो सकता है आप down हो जाओ break आपका जो है जो consistency है वो break हो जाए तो आपको इसका ध्यान रखना है कि कि आपकी consistency break now कैसे encounter करेंगे इन सब चीजों को हम आगे देखेंगे और क्या क्या है personal issues हो सकती साधी में जाना पड़ जाए कुछ हो जाए किसी की दित हो जाए घर पर या फिर आपकी तवित खराप हो जाए ऐसा हो सकता है जिससे आपकी continuity break हो जाए तो उससे कैसे deal करना है व लेकिन होता है सबका अपना personal matter है तो आप देख लेना कि diversion एक बहुत बड़ा factor है तो इससे बचना demotivate मत होना चाहे कुछ भी हो जाए demotivate मत होना और एक winter का समय आ रहा है तो laziness एक बहुत बड़ा factor है तो इन सब चीजों पर work करना बहुत ज़रूरी है अगर मैं encounters की बात क जो है आप 10 से 12 घंटे का आप schedule बना सकते हैं इसमें आपको कैसे पढ़ना है और जो है आपको 10 से 12 घंटे continuous नहीं पढ़ना है आपको हर घंटे को जो है 50 to 10 ratio में डिवाइड करना है या फिर 30 to 5 ratio में डिवाइड करना है मिन्स अगर आप 50 मिनट अगर पढ़ लेओ तो 10 मिनट का आपका relaxation period होगा या फिर आप 30 मिन पर लेओ तो 5 मिनट का relaxation period होगा और हर 3 चार घंटे या फिर आप अगर दो स्लॉट अगर आप कवर कर रहे हो यानि आप चार गंटे का सर्फ ले रहे हो उसके बाद आदे घंटे का या एग घंटे का आपको एक ब्रेक लेना है जिसमें और भी काम अगर आपका जो बचा हुआ है वो आप कर सको तो यह बहुत अच्छा एप है आप इसके थुरू जो है अपना प्रिप्रेशन अपनी कंटिन्यूटी इवेन आप इसमें चेक कर सकते हैं कि जो है आपने हर दिन कितना कितना पढ़ा है आप रूज जो है थोड़ा-थोड़ा एक्सरसाइज करो मिल्ड एक्सरसाइज करो ताकि जो है आप फटीग फील ना करो पैय्शनेट जो हैं आप हमेशा रहो और हमेशा ध्यान रखो कि जो है एक्सरसाइज बहुत जरूरी होता है क्योंके 10-12 गंटे आप एक दिन दे सकत हो लेकिन उसके बाद आपका सरीर जो है वो लथार्जी सिच्विशन में जाने लगेगा तो आपको आपको अलड़ी ऐसा लगए कि जो है नहीं यार बैटने में नहीं बन रहा है या कुछ और इशू जो रही है तो आप इससे बचना मेडिटेशन जरूर करना यह आपके can desse और इस कर देगा री इस्टोर कर D discl auto कर देगा है माइं डिधर्श कर देता है तो इस पर ध्यान देना meditation का मतलब सोना नहीं होता तो सो मच जाना आप meditation के जगा पर आप meditation नहीं होता तो आप refreshment ले सकते हैं बच्चों के साथ time spend कर लीजिए 10-15 मिनिट कुछ family के साथ time spend कर लीजिए तो आपका जो है एक refreshment अपने आप आजाता है यह सारे जो भी स्लाइड मैंने आपको देखा है उसमें अगर कोई भी अगर स्लाइड सापको अगर motivate कर रहा है जैसे कि वो challenges versus perks है आप उस slides का screenshot ले सकते हैं यह आपको motivate करेगा कि आपको पाना क्या है और challenges क्या क्या है तो याद रखे यह self motivation motivate करना आपको हमेशा जरूरी है आप खुद को self motivate करते रही है क्योंकि सिर्फ आप ही हो जो इस goal को achieve कर सकते हो यह problems जो है आप ही समझ सकते हैं कोई और नहीं समझ सकता तो आपको कैसे motivate रहना है यह आपकर करता है कि एक apology note यह है कि हो सकता है कि इस strategy में कोई वीक पॉइंट हो जिस पर मैंने ध्यान ना दिया हो तो मैं उसके लिए आपसे माफी चाहता हूं थैंक्स पर वाचिंग दिस वीडियो और शूब लग फॉर पेपर